नमस्कार साथियों आप सभी डियलेट पर सिक्षू का आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ अंजली वालियान दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं हमारे डियलेट बैच 2019 ने आज SCERT पर एक सफल धरना दिया और उस धरने का क्या कुछ निश्कर्श निकला है क्या बाते सामने निकल करके आई है उन सभी पर हम बातचीत करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों डियलेट 2019 बैच के सभी पर सिक्षों ने बहुत ही एकता के साथ आज अपनी हिम्मत दिखाई और कई गंटों की मशकत के बाद एक पॉजिटिव आप कह सकते एक पॉजिटिव वहां से आदेश मिला है यह लिज्जे की पॉजिटिव वाइब दिख रही है परमोट होने को लेकर के क्योंकि SCERT महानिदेशक ने तीन दिन का समय मांगा है कि तीन दिन का समय दीजे आपके हित मे कहीं निर्ने लिया जाएगा तो चलिए एक एक कर सभी मुद्दों पर बातचीत करेंगे कि क्या कुछ निर्ने आज के धरने का निकला है क्या निशकर्ष निकला है और किस आधार पर परमोट करने की बाद ऐससे ही आड़ी महानिदेशक जी ने कही है तो सबसे पहले तुम कि वेस्कियों ने प्रदोशन किया फर्वषि में शे महेंने पूरे होने के बाद भी परिप्शा नहीं हुई है अच्चति हृत्ष ने में ब्सक्रास बरती अब्हते का लगणे मैं से व लाकात कि तो दोस्तों जैसा कि आपने बिल्कुल अभी सुना यहां पर बात की जा रही है तृत्य सेमेस्टर जो पर्मोट होने का आधार रखा जाएगा इस बार चतुर्थ सेमेस्टर के आधार पर नहीं बलकी यहां पर बात की जा रही है दोस्तों फर्ड सेमिस्टर के इंटर्णल के आपके मार्क्स के आधार पर इंटर्णल के जो मार्क्स होंगे उनके आधार पर पर्मोट करने की बाध कही जा रही है। लेकिन ये एक बहुत ही अच्छा पहलू भी होगा कि अगर फॉर्थ सेमेस्टर के आधार पर ना होकर अगर इंटर्नल के आधार पर पर्मोट किया जाए तो किसी भी परसिक्षू की बैक नहीं लगेगी और दूसरी बात ये है कि जो दबाव होगा एक सेमेस्टर के उपर द बहुत जादा दबाव होता क्योंकि अगर फॉर्थ सेमेस्टर में बैक लगती तो थर्ड सेमेस्टर के एक्जाम भी आपको फिर से देने पड़ते तो इसी कारण अगर ये फैसला पी एंपी सचीव मान लेते हैं और यही आगे तक रहता है कि आपका थर्ड सेमेस्टर पर हम न्यूज देख लेते हैं से मुलाखाद की इस दो रांड डीजी ने अभ्याथियों को आश्वासन दिलाया कि उनकी मांगे पूरी हो जाएगी इसके साथ ही डीजी ने कहा कि इंटर्नल असेस्मेंट के अगहाद पर अभ्याथियों को प्रमोट क्या जाएगा प्रमोट करने के लिए हम लोग अच्छा परोडी के सेस्टन समाप्त हो गया और अभ्याथियों को प्रमोट करने की जो हम लोगों को मांगे इसको सुडार कर लिया और जो हमारे सभी भाईयों के साथ लिया लगाता डटे रहे हैं जिसकी वज़ेश से हम लोगों को यह से खल्दा पराप्त हुई है जब रवडी को सेस्टन समाप्त हो गया था पास महीने डेट हो चुका था तो वाकई दोस्तों जैसे कि आप सभी ने देखा आज का धरना बहुत सफल रहा और अब बस तीन दिन का इंधिजार है कि लिखित में कोई लेटर जारी कर दिया जाए जारी कर दिया जाए क्योंकि यहां लिखित में कुछ नहीं कहा गया है बलकि एक तरह से कह सकते हैं कि आशवाशन दे दिया गया है कि बिल्कुल परमोट किया जाएगा थर्ड सेमेस्टर को डी जी ए ने सिक्षा महा निदेशक जो है डॉक्टर सरवेंद्र विक्रम सिंग को आदेश दिया कि डी एले ट्रित्य सेमेस्टर परमोट परकरण को जल्द ले संग्यान में और अभी तक परमोट क्यों नहीं किया गया है यह सवाल भी उनसे किया और तीन दिन के अंदर अ काथियों तक पहुचाए ताकि सभी को पता चल सके कि आज के धरने का डिशकर साखिर क्या निकला है तो देखिए अब परमोट के लिए यहां पर आप कह सकते हैं कि बस ओफिशियल लेटर आना बाकी है बाकी पूरी तरह से यहां पर आशवाशन बहुत अच्छे से दिया गया है और एक बहुत ही बड़ी सफलता होगी अगर तीन दिन के बाद जल्दी से जल्दी अब कोई लेटर आ जाए ओफिशियल जिसमे की आपका बड़े बड़े शब्दों में लिखा हो कि थर्ड सेमेस्टर को परमोट कर दिया गया है और इंटर्नल के मार्क्स के आधार पर तो एक बहुत ही अच्छी बात होगी और दोस्तों आपके लिए एक और जानकारी यह भी है कि आप लोगों की जिनकी भी इंटर्नशिप पूरी हो गई है वो अपने लेटर स्कूल से लेकर के अपने कॉलिज में जमा करा दे जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी अपने काम को फिनिश करें और जिनकी अभी तक इंटर्नशिप पूरी नहीं हुई है वो अपने एक बार स्कूल में कॉंटेक्ट कर ले कि वो ओनलाइन अगर आपकी आप कह सकते हैं अगर ओनलाइन आपकी इंटर्नशिप कराना चाहे तो ओनलाइन पूरी कर लीजिए उसको जब जाये इन जितने भी परसिक्षों वहां पर गए उन सभी ने बहुत ही हमत के साथ काम लिया और मैं आपसे उमीद करूँगी कि आप लोग इनकी महनत को ऐसे ही जाया नहीं जाने देंगे सभी परसिक्षों तक शेर करें इस वीडियो को और सब तक जानकारी को पहुंचाए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार अब सभी अब्रेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए यहीं पर आपको सारी की सारी जानकारिया दी जाएगी धन्यवाद साथियो